नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम सोयाबीन और आलू की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। ये सब्ज़ी को हम आज बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आइए दोस्तों इसे बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये सोयाबीन लिया है, ये 100 ग्राम लिया है। इनको हम बॉईल करेंगे। तो पानी को मैंने उबलने के लिए रख दिया है। साथ में मैंने इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है ताकि सोयाबीन में हल्का सा नमकीन टेस्ट आ जाए। और पानी बॉईल हो चुका है तो अब हम सोयाबीन को डाल देंगे और डालने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और जो सोयाबीन है वो हमारे बॉईल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब मैं इनको पानी से निकाल ले रही हूँ। तो मैंने सारे सोयाबीन को पानी से निकाल लिया और अब हम इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो सोयाबीन ठंडे हो चुके हैं तो अब हम क्या करेंगे, इसका सारा पानी निकाल लेंगे। तो इसे हाथों से अच्छे से निचोड़ते हुए सारा पानी निकाल लेंगे। तो मैंने सभी सोयाबीन का पानी निकाल लिया है और अब मैंने ये आलू लिया है, ये मैंने दो आलू लिया है, इनको मैंने बड़ा-बड़ा छील कर काट लिया है। ये कच्चे आलू हैं और इनको मैंने पानी में इसलिए डाल दिया ताकि ये काले ना पड़े। और अब मैंने इसका पानी निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें आलूओं को फ्राई करेंगे। आलूओं को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो इन्हें तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये लाइट ब्राउन कलर के ना हो जाएं। तो अब आप देखिए इनका कलर लाइट ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो इस तरीके से मैं निकाल रही हूँ ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और अब कढ़ाई में आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा तेल है, तो इसमें से मैं थोड़ा सा तेल निकाल ले रही हूँ। इस तेल का हम सब्जी बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो मैंने कढ़ाई में से तेल निकाल लिया और थोड़ा सा तेल कढ़ाई में ही रहने दिया है। इसमें हम सोयाबीन को फ्राई करने वाले हैं। तो सोयाबीन को इसके अंदर डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हम दो से तीन मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे। ऐसा करने से जो हमारे सोयाबीन का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है और ये सब्ज़ी में काफ़ी खिले खिले रहते हैं। तो सोयाबीन फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इनको भी निकाल लेंगे। तो मैंने इनको निकाल लिया है और अब हम इसके अंदर आलू डाल देंगे जिसको हमने फ्राई करके रखा है। और अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेट करने के लिए मैं इसमें आधा कप फिटा हुआ दही डाल रही हूँ। दही हमें फेंट कर ही डालना है। साथ में एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च। तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। साथ में मैं kitchen king masala डाल रही हूँ, ये मैं एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप इसके बिना भी सब्जी को बना सकते हैं, इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। साथ में मैंने एक चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर डाला है, तो मैंने एक बड़ा चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर डाला है। और इन सभी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने सभी मसाले और दही डालने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे।
तब तक हम gravy बना के तैयार कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल डालेंगे। तो जो तेल हमने निकाल के रखा था ना, वो इसके अंदर डाल देंगे। तेल गरम हो चुका है तो हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। साथ में कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो एक मैं बड़ी वाली इलायची डाल रही हूँ, दो हरी इलायची डाल देंगे, साथ में पाँच से छः लौंग और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। और अब हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। तो मैं दो प्याज इसके अंदर डाल रही हूँ। मैंने प्याज को रफली चॉप करके डाला है। और अब हम प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है। इससे पहले मैं इसके अंदर चार लहसुन की कलियां डाल दे रही हूँ, साथ में अदरक डाल देंगे। तो एक इंच अदरक को मैंने काट कर डाला है। और अब हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो प्याज का कलर अब आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है और ये हल्के क्रिस्पी भी हो चुके हैं। तो अब हम इस टाइम डाल देंगे इसके अंदर टमाटर। तो मैं इसमें तीन टमाटर डाल रही हूँ। ये मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं, इनको मैंने काट कर डाला है। आप चाहें तो इन्हें रफली काट कर भी डाल सकते हैं। और अब हम इन्हें सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। और इसको पकाने से पहले मैं इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये मैंने चार सूखी लाल मिर्च डाली है। आप नॉर्मल जो तीखी वाली लाल मिर्च आती है वो भी इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब आप देखिए टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस सारे मिक्सचर को किसी बोल या बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। अब जो हमारे मिक्सचर है हल्का ठंडा हो चुका है तो मैं इसे पीस लेती हूँ। तो मैंने इसे ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। इसका हमें बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे पीस लिया है। तो अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तो मैंने कढ़ाई में लगभग दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है तो इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इसे हल्का सा हम सौटे कर लेंगे। और अब हम इसमें टमाटर और प्याज वाला पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस के रखा है। तो मैंने सारा पेस्ट इसके अंदर डाल दिया है और अब हमें इसे फ्राई करना है। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। और ये मैं थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल दे रही हूँ। तो मैंने मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दिया है। और अब हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। मसाले को हम जितनी अच्छे से फ्राई करेंगे हमारी जो सब्ज़ी है वो खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अब आप देखिए इसके साइड से तेल निकलने लगा है, यानी कि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है। साथ में मैंने इसमें डाला है एक कप पानी। पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हमें लो रखना है क्योंकि अब हम डालने वाले हैं इसके अंदर सोयाबीन और आलू को जो हमने मैरिनेट करके रखा है। तो सारे सोयाबीन और आलू इसके अंदर डाल देंगे। इसके अंदर हमने दही डाला था इसलिए फ्लेम को लो रखा है। कई बार ऐसा होता है कि दही फट जाता है, इसलिए दही ना फटे इसलिए मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है।
और अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे। तो नमक मैं इसमें स्वाद अनुसार डाल रही हूँ। नमक हमने पहले भी डाला हुआ है, इसलिए हमें नमक ध्यान से डालना है। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके अंदर वापस से पानी डालेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ा है। तो मैं इसके अंदर एक कप पानी डाल रही हूँ। पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हमें कुछ नहीं करना है, बस ढक कर पकाना है। तब तक पकाना है जब तक कि इसमें से तेल ना निकलने लगे। तो मैं इसे ढक दे रही हूँ। और अब इसको पकते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। तो अब हम ढक्कन को हटा लेंगे। तो अब आप देखिए पूरी तरीके से तेल जो है वो ऊपर की साइड आ चुका है, यानी कि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। और अब हम इसमें थोड़ा सा और टेस्ट लाने के लिए डाल देंगे गरम मसाला। तो मैंने इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है, साथ में एक छोटा चम्मच इसमें भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे, साथ में धनिया पत्ती डाल देंगे। तो हमारी ये सब्ज़ी तैयार है, लेकिन मसालों की खुशबू इसके अंदर आ जाए इसलिए इसको हम दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट हो चुके हैं और अब हम ढक्कन को हटा लेंगे। तो हमारी बहुत ही टेस्टी soyabean ki sabji बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।